लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद जी की कहानी अधिकार चिंता, मेरी यानी चंदन तिवारी की आवाज़ में। टॉमी यूँ तो देखने में बहुत तगड़ा था, भूखता था तो सुनने वालों के कानों में पर्दे फट जाते। डील डॉल भी ऐसा कि अंधेरी रात में उस पर गधे का भ्रम हो जाता। लेकिन उसकी शानोचित वीरता किसी संग्राम क्षेत्र में प्रमाणित न होती थी। दो चार दफे जब बाजार के लेडीजों ने उसे चुनौती दी तो वह उनका गर्म मर्दन करने के लिए मैदान में आया और देखने वालों का कहना है कि जब तक लड़ा जीवट से लड़ा, नखों और दांतों से ज़्यादा चोटें उसकी दुम ने की। निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता कि मैदान किसके हाथ रहा, किंतु जब उस दल को कुमक मंगानी पड़ी तो रणशास्त्रों के नियम के अनुसार विजय का श्रेय टामी ही को देना उचित रहेगा। टॉमी ने उस अवसर पर कौशल से काम लिया और दांत निकाल दिए जो संधि की याचना थी। किंतु तब से उसने ऐसे स्मृति विहीन प्रतिद्वंदियों के मुंह लगना उचित न समझा। इतना शांतिप्रिय होने पर भी टामी के शत्रुओं की संख्या दिनों दिन बढ़ती जाती थी। उसके बराबर वाले उससे इसलिए जलते हैं कि वह इतना मोटा ताजा होकर इतना भीरू क्यों है। बाजारी दल इसलिए जलता था कि टामी के मारे घूरों की हड्डियां भी न बचनी पाती थीं। वह घड़ी रात रहे उठता और हलवाइयों की दुकानों के सामने के दोने और पत्तल कसाई खाने के सामने की हड्डियां और छिछड़े चबा डालता। अतएव इतने शत्रुओं के बीच में रहकर टामी का जीवन संकटमय होता जाता था। महीनों बीत जाते और पेट भर भोजन न मिलता। दो तीन बार उसे मनमाने भोजन करने की ऐसी प्रबल उत्कंठा हुई कि उसने संदिग्ध साधनों द्वारा उसको पूरा करने की चेष्टा की, पर जब परिणाम आशा के प्रतिकूल हुआ और स्वादिष्ट पदार्थों के बदले अरुचिकर दुर्ग्राह्य वस्तु भरपेट खाने को मिली, जिससे पेट के बदले कई दिन तक पीठ में विषम वेदना होती रही, तो उसने विवश होकर फिर सन्मार्ग का आश्रय लिया। पर डंडों से पेट चाहे भर गया हो, वह उत्कंठा शांत न हुई। वह किसी ऐसी जगह जाना चाहता था जहां खूब शिकार मिले, खरगोश, हिरन, भेड़ों के बच्चे मैदानों में विचर रहे हों और उनका कोई मालिक न हो, जहां किसी प्रतिद्वंदी के गंध तक न हो और आराम करने को सघन वृक्ष की छाया हो, पीने को नदी का पवित्र जल। वहां मनमाना शिकार करूं, खाऊं और मीठी नींद सोऊं। वहां चारों ओर मेरी धाक बैठ जाए, सब पर ऐसा रोब छा जाए कि मुझी को अपना राजा समझने लगे और धीरे धीरे मेरा एक सिक्का बैठ जाए कि किसी द्वेषी को यहाँ पर पैर रखने का साहस ही ना हो। संयोगवश एक दिन इन्हीं कल्पनाओं के सुख स्वप्न देखता हुआ सिर झुकाए सड़क छोड़कर गलियों से चला जा रहा था कि सहसा एक सज्जन से उसकी मुठभेड़ हो गई। टामी ने चाहा कि बचकर निकल जाऊं, पर वह दुष्ट इतना शांतिप्रिय न था। उसने तुरंत झपटकर टामी का टेटुआ पकड़ लिया। टामी ने बहुत अनुनय विनय की, गिड़गिड़ा कर कहा, ईश्वर के लिए मुझे यहाँ से चले जाने दो, कसम ले लो जो इधर पैर रखूं। मेरी शामत आई थी कि तुम्हारे अधिकार क्षेत्र में चला आया।
पर उस मदांध और निर्दयी प्राणी ने जरा भी रियायत न की। अंत में हारकर टामी ने गर्दभ स्वर में फरियाद करनी शुरू की। यह कोलाहल सुनकर मोहल्ले के दो चार नेता लोग एकत्र हो गए, पर उन्होंने भी दीन पर दया करने के बदले उल्टे उसी पर दंत प्रहार करना शुरू किया। इस अन्यायपूर्ण व्यवहार ने टामी का दिल तोड़ दिया। वह जान छुड़ाकर भागा। उन अत्याचारी पशुओं ने बहुत दूर तक उसका पीछा किया, यहाँ तक कि मार्ग में एक नदी पड़ गई और टामी ने उसमें कूदकर अपनी जान बचाई। कहते हैं एक दिन सबके दिन फिरते हैं। टामी के दिन भी नदी में कूदते ही फिर गए। कूदा था जान बचाने के लिए, हाथ लग गए मोती। तैरता हुआ उस पार पहुंचा तो वहां उसकी चिर संचित अभिलाषाएं मूर्तिमती हो रही थीं। यह एक विस्तृत मैदान था। जहां तक निगाह जाती थी हरियाली की छटा दिखाई देती थी। कहीं नालों का मधुर कलरव था, कहीं झरनों का मंदगान, कहीं वृक्षों के सुखद पुंजे थे, कहीं रेत के सपाट मैदान। बड़ा सुरमय मनोहर दृश्य था। यहाँ बड़े तेज नखों वाले पशु थे, जिनकी सूरत देखकर टामी का कलेजा दहल उठता था। पर उन्होंने टामी की कुछ परवाह न की। वे आपस में नित्य लड़ा करते थे, नित्य खून की नदी बहा करती थी। टामी ने देखा यहाँ इन भयंकर जंतुओं से पेश न पा सकूंगा। उसने कौशल से काम लेना शुरू किया। जब दो लड़ने वाले पशुओं में एक घायल और मुर्दा होकर गिर पड़ता तो टॉमी लपक कर मांस का कोई टुकड़ा ले भागता और एकांत में बैठकर खाता। विजयी पशु विजय के उन्माद में उसे तुच्छ समझकर कुछ न बोलता। अब क्या था, टामी के पौ बाहर हो गए। सदा दिवाली रहने लगी। ना गुड़ की कमी थी ना गेहूं की। नित्य नए पदार्थ उड़ाता और वृक्षों के नीचे आनंद से सोता। उसने ऐसे सुख स्वर्ग की कल्पना भी ना की थी। वह मरकर नहीं, जीते जी स्वर्ग पा गया। थोड़े ही दिनों में पौष्टिक पदार्थों के सेवन से टामी की चेष्टा ही कुछ और हो गई। उसका शरीर तेजस्वी और सुगठित हो गया। अब वह छोटे मोटे जीवों पर स्वयं हाथ साफ करने लगा। जंगल के जंतु अब चौंके और उसे वहां से भगा देने का यत्न करने लगे। टामी ने एक नई चाल चली। वह कभी किसी पशु से कहता, तुम्हारा फलां शत्रु तुम्हें मार डालने की तैयारी कर रहा है। किसी से कहता, फलां तुमको गाली देता था। जंगल के जंतु उसके चकमे में आकर आपस में लड़ जाते और टॉमी की चांदी हो जाती। अंत में यहाँ तक नौबत पहुंची कि बड़े बड़े जंतुओं का नाश हो गया। छोटे मोटे पशुओं का उससे मुकाबला करने का साहस न होता था। उसकी उन्नति और शक्ति देखकर उन्हें ऐसा प्रतीत होने लगा मानो यह विचित्र जीव आकाश से हमारे ऊपर शासन करने के लिए भेजा गया है।
टॉमी भी अब अपनी शिकारबाजी के जौहर दिखाकर उनकी इस भ्रांति को पुष्ट किया करता था। बड़े गर्व से कहता, परमात्मा ने मुझे तुम्हारे ऊपर राज्य करने के लिए भेजा है। यह ईश्वर की इच्छा है। तुम आराम से अपने घर में पड़े रहो। मैं तुमसे कुछ न बोलूँगा। केवल तुम्हारी सेवा करने के पुरस्कार स्वरूप तुम में से एक आध का शिकार कर लिया करूँगा। आखिर मेरे भी तो पेट है। बिना आहार के कैसे जीवित रहूँगा और कैसे तुम्हारी रक्षा करूँगा? वह अब बड़ी शान से जंगलों में चारों ओर गौरवान्वित दृष्टि से ताकता हुआ विचरा करता। टॉमी को अब कोई चिंता थी तो यह कि इस देश में मेरा कोई मुद्दई न उठ खड़ा हो। वह सजग और सशस्त्र रहने लगा। ज्यों-ज्यों दिन गुजरते थे और सुख भोग का चस्का बढ़ता जाता था, त्यों-त्यों उसकी चिंता भी बढ़ती जाती थी। बस अब बहुधा रात को चौंक पड़ता और किसी अज्ञात शत्रु के पीछे दौड़ता। अक्सर अंधा कुकर बात से भौंके वाली लोकोक्ति को चरितार्थ करता था। वन के पशुओं से कहता, ईश्वर ना करे कि तुम किसी दूसरे शासक के पंजे में फंस जाओ। वह तुम्हें पीस डालेगा। मैं तुम्हारा हितैषी हूँ। सदैव तुम्हारी शुभकामना में मग्न रहूँगा। किसी दूसरे से यह आशा मत रखो। पशु एक स्वर में कहते, जब तक हम जिएँगे आप ही के अधीन रहेंगे। आखिरकार यह हुआ कि टॉमी को क्षण भर भी शांति से बैठना दुर्लभ हो गया। वह रात दिन, दिन दिन भर नदी के किनारे इधर से उधर चक्कर लगाया करता। दौड़ते दौड़ते हाँफने लगता, बेदम हो जाता, मगर चित्त को शांति न मिलती। कहीं कोई शत्रु न घुस जाए। लेकिन क्वार का महीना आया तो टॉमी का चित्त एक बार फिर अपने पुराने सहचरी से मिलने के लिए ललायित होने लगा। वह अपने मन को किसी भांति रोक न सका। वह दिन याद आया जब वह दो चार मित्रों के साथ किसी प्रेमिका के पीछे गली गली और कूचे कूचे में चक्कर लगाता था। दो चार दिन तो उसने सब्र किया, पर अंत में आवेग इतना प्रबल हुआ कि वह तकदीर ठोक कर खड़ा हुआ। उसे अब अपने तेज और बल पर अभिमान भी था। दो चार को तो वही मजा चखा सकता था। किंतु नदी के इस पार आते ही उसका आत्मविश्वास प्रातःकाल के तम के समान फटने लगा। उसकी चाल मंद पड़ गई। आप ही आप सिर झुक गया, दुम सिकुड़ गई। मगर एक प्रेमिका को आते देखकर वह विह्वल हो उठा, उसके पीछे हो लिया। प्रेमिका को उसकी वह कुचेष्टा अप्रिय लगी। उसने तीव्र स्वर में उसकी अवहेलना की। उसकी आवाज़ सुनते ही उसके कई प्रेमी आ पहुँचे और टॉमी को वहाँ देखते ही जामे से बाहर हो गए। टॉमी सिटपटा गया। अभी निश्चय न कर सका था कि क्या करूँ कि चारों ओर से उस पर दांतों और नखों की वर्षा होने लगी। भागते भी न बन पड़ा। देह लहूलुहान हो गई। भागा भी तो शैतानों का एक दल पीछे था।
उस दिन से उसके दिल में शंका सी समा गई। हर घड़ी यह भय लगा रहता कि आक्रमणकारियों का दल मेरे सुख और शांति में बाधा डालने के लिए, मेरे स्वर्ग को विध्वंस करने के लिए आ रहा है। यह शंका पहले भी कम न थी, अब और बढ़ गई। एक दिन उसका चित्त भय से इतना व्याकुल हुआ कि उसे जान पड़ा शत्रुदल आ पहुँचा। वह बड़े वेग से नदी के किनारे आया और इधर उधर दौड़ने लगा। दिन बीत गया, रात बीत गई, पर उसने विश्राम न लिया। दूसरा दिन आया और गया, पर टामी निराहार निर्जल नदी के किनारे चक्कर लगाता रहा। इस तरह पाँच दिन बीत गए। टामी के पैर लड़खड़ाने लगे, आँखों तले अंधेरा छाने लगा। क्षुधा से व्याकुल होकर गिर पड़ता, पर वह शंका किसी भी भांति शांत न हुई। अंत में सातवें दिन अभागा टामी अधिकार चिंता से ग्रस्त, जर्जर और शिथिल होकर परलोक सिधारा। वन का कोई पशु उसके निकट न गया। किसी ने उसकी चर्चा तक न की। किसी ने उसकी लाश पर आँसू तक न बहाए। कई दिनों तक उस पर गिद्ध और कौवे मंडराते रहे। अंत में अस्थि पंजरों के सिवा और कुछ न रह गया। अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद जी की कहानी अधिकार चिंता, मेरी यानी चंदन तिवारी की आवाज़ में।